कुछ फेस्बूक पेज ने भी ये वीडियो इसी दावे के साथ पोस्ट किया है सबसे पहले तो आप ये वीडियो देख लीजिए इस वीडियो की असलियत का पता लगाने के लिए आल्ट न्यूज ने जान शुरू की वीडियो की फ्रेम्स को रिवर्स इमिज सर्च करने पर हमें ये वीडियो 2020 में पोस्ट किया हुआ मिला इंडिया व्लूम्स न्यूज सर्विस ने बताया कि ये वीडियो यूपी के मुरादाबाद का है इसे कॉरोना लॉकडाउन के दौरान लिया गया था साथ में ये भी बताया गया कि एक मेडिकल टीम कॉरोना वाइरस से पीडित एक व्यक्ती की मौत के बाद उसके परिवार के सदस्यों को कॉरंटाइन करने की कोशिश कर रही थी तब उन पर स्थानिय लोगों ने इट पत्थरों से हमला कर दिया हमले के बारे में बात करते हुए स्वास्यकर्मियों ने ये बताया था इंडिया टुडे और दहिंदू ने भी इस घटा की ख़बर दी थी रिपोर्ट में मुरादाबाद के वरिष्ट पुलिस अधिक शक अमित पाठक के हवाले से बताया गया है कि जब एक मैडिकल टीम मुरुतक के परिवार को कॉरंटीन करने के लिए ले जा रही थी उस समय तक्रीमन 150 लोगों ने एम्बिलन्स पर हमला कर दिया था मुख्य मंत्रे योगी आदियतनात ने भी कहा था कि ऐसे मामलों में उबद्रव्यों के खिलाफ कारवाई की जाएगी और सारवजनिक संपत्ति को हुए नुकसान की भरपाई भी उन सही की जाएगी इस तरह 2020 का एक वीडियो हाल में राम नौमी के दिन हुई हिंसा के बाद की गई गिरफतारी का बतागर शेर किया गया झाल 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 झाल